येशु मसी के सामर्थी नाम में एक बार फिर से आप सब का स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में हम दान के विशय में और प्राथना के विशय में हमारे प्रभु येशु ने जो टीचिंग दिया है वो देखने जा रहे है So, let's get started सावधन रहो, तुम मनुश्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम न करो नहीं तो अपने स्वर्गिय पिता से कुछ भी फल न पाओगे इसलिए जब तु दान करे तो अपने आगे तुरही न बजवा जैसे कप्टी, सभाओ और गलियों में करते है ताकि लोग उनकी बढ़ाई करे मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल आ चुके परन्तु जब तु दान करे तो जो तेरा दाहीना हाथ करता है उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए ताकि तेरा दान गुप्त रहे और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा जब तु प्राथना करे तो कप्तियों के समान न हो क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए आराधना लयों में और सडकों के मोडों पर खड़े होकर प्राथना करना उनको अच्छा लगता है मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल पा जुगे परन्तु जब तु प्राथना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में है प्राथना कर तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा प्राथना करते समय हन्य जातियों के समाद बकबक ना करो क्योंकि वे समझते है कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी इसलिए तुम उनके समान न बनो क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मागने से पहले ही जानता है के तुम्हारी क्या-क्या हावश्यक्ताए है अतह तुम इस रिती से प्राथना किया करो हे हमारे पिता तु जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज्य आए तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृत्वी पर भी हो हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अप्राधियों को क्षमा किया है वैसे ही तु भी हमारे अप्राधों को क्षमा कर और हमें परिक्षा में न ला परन्तु बुराई से बचा क्योंकि राज्य और पराक्रम और महीमा सदा तेरे ही है आमेन इसलिए यदि तुम मनुष्य के अप्राध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हें क्षमा करेगा और यदि तुम मनुष्य के अप्राध क्षमा न करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अप्राध क्षमा न करेगा हमारे प्रभु येश्यो मस्य के द्वारा दिये गए ऐसे टीचिंग्स को सुनने के लिए लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले गब ब्लेस यू और बबाई